दोस्तों नमस्कार। आज फिर एक कहानी के साथ। कहानी छोटी लेकिन सीख बड़ी, और सीख वही महान जो जीवन में उतर जाए, और ज्ञान वही श्रेष्ठ जिससे जीवन संवर जाए। ऐसी ही जीवन को संवारने वाली एक कहानी। राजस्थान में एक युवक था। युवक प्रतिभाशाली था, मेहनती भी था, लेकिन निराशावादी था। निराशा उसे अक्सर घेरा करती थी कि यह कैसे होगा, वह कैसे होगा, मेरे जीवन में तो समस्याएं ही समस्याएं हैं। वह हर समय परेशान ही नजर आता था। किसी छोटी समस्या से भी परेशान हो जाता था, बड़ी समस्या तो उसे बिल्कुल भयातुर ही कर देती थी। तो जीवन की इन समस्याओं से जब वह घिरा हुआ था, बहुत निराशावादी हो चुका था, तब किसी करीबी ने उसे सलाह दी कि पड़ोस के गांव में एक पीर बाबा आए हुए हैं, उन पीर बाबा के पास तुम जाओ, अवश्य उनके पास कोई ना कोई समाधान होगा तुम्हारी समस्याओं का। जीवन में तुम जो दुखी रहते हो उसका वे निराकरण जरूर करेंगे। अब इसी आशा के साथ वह पीर बाबा के पास पहुंचता है। पीर बाबा के पास बहुत भीड़ हुई रहती है, उनका काफिला उस गांव में आकर रुका हुआ रहता है। अब जब इसका मौका आता है, इसकी बारी आती है, तो यह पीर बाबा के पास मिलता है और अब अपना दुख उनके पास प्रस्तुत करता है कि पीर बाबा, मेरे जीवन में समस्याएं ही समस्याएं हैं। मैं एक समस्या को ठीक करता हूं, दूसरी समस्या उत्पन्न हो जाती है। स्वास्थ्य की समस्या है तो अर्थ की समस्या है, तो अन्य कई समस्याओं से मैं घिरा ही रहता हूँ। बाबा, इसका कोई उचित निराकरण बताएं ताकि मेरे जीवन में खुशियाँ आ सके और मैं इन समस्याओं को हल कर सकूं। अब पीर बाबा उसे बहुत बारीकी से देखते हैं और उसे कहते हैं कि ऐसा करो, मैं तुम्हारी इस समस्या का समाधान तो कल करूंगा, आज तुम यहीं रुक जाओ, हमारे साथ ही रुको, बस एक काम करना है तुम्हें। हमारे काफिले में 100 ऊँटे हैं, अब उन 100 ऊँटों को तुमको रात को रखवाली करना है। वे जब चैन से सो जाएं, सारे के सारे बैठ जाएं और सो जाएं, तब तुम अपनी नींद ले लेना और कल सुबह तड़के सुबह मेरे पास आना, मैं तुम्हें तुम्हारी समस्या का समाधान अवश्य बता दूंगा। अब वह युवक यही करता है। अब रात में जब ऊँटों की चौकीदारी कर रहा होता है तो वह कई ऊँटों को बैठाने का प्रयास करता है, लेकिन एक साथ सारे ऊँट बैठते ही नहीं हैं। कुछ तो स्वतः बैठ जाते हैं, किसी को यह जबरदस्ती बैठाता है और कुछ तो बैठते ही नहीं हैं, और पूरी रात उसकी गुजर जाती है। जब दूसरे दिन सुबह भोर में तड़के यह पीर बाबा के पास पहुंचता है, तब पीर बाबा कहते हैं कि मुझे लगता है कि तुम्हें चैन की नींद आई होगी, बड़े मजे से सोए होगे तुम ऊँटों को सुलाकर। तब यह युवक कहता है कि कहाँ पीर बाबा, मैं तो रात भर नहीं सो सका हूँ। मैं एक ऊँट को बैठाता, दूसरा ऊँट खड़ा हो जाता। कुछ तो स्वतः ही बैठ गए, लेकिन कईयों को मैंने बहुत प्रयास करके बैठाया और कुछ तो माने ही नहीं। तब पीर बाबा मुस्कुराते हैं और कहते हैं, मुझे लगता है कल रात ऐसा हुआ होगा, कुछ ऊँट स्वतः ही बैठ गए होंगे। तब वह युवक कहता है कि बिल्कुल पीर बाबा, और फिर पीर बाबा कहते हैं कि कुछ ऊँटों को तुमने ज़बरदस्ती करके बैठाया होगा, छड़ी से या डंडे से मार वार के। तब यह युवक कहता है कि एकदम सही पीर बाबा। और फिर पीर बाबा कहते हैं कि कुछ ऊँट तो माने ही नहीं होंगे, तुम्हारे लाख कोशिश के बाद भी नहीं बैठे होंगे। तब वह युवक फिर कहता है कि एकदम सही पीर बाबा। फिर पीर बाबा बोलते हैं कि क्या ऐसा भी हुआ कि जिन ऊँटों को तुमने बैठाने का प्रयास किया था और जो बैठ नहीं रहे थे, कुछ समय बाद वे स्वतः ही बैठ गए? तब वह युवक कहता है कि हाँ पीर बाबा, ऐसा ही हुआ, कुछ समय बाद कुछ ऊँट अपने आप ही बैठ गए। तब पीर बाबा मुस्कुरा कर कहते हैं कि इस रात तुम्हारी समस्याओं का समाधान का तुमको जवाब मिल चुका है। जीवन की समस्याएं इन्हीं ऊँटों की तरह होती हैं, कुछ तो अपने आप बैठ जाती हैं, कुछ को बैठाना पड़ता है, प्रयास करना पड़ता है, और कुछ समस्याएं ऐसी होती हैं जिन्हें समय पर छोड़ना ही उचित होता है। समय आने पर वे समस्याएं अपने आप उनका समाधान हो जाता है। ठीक इन ऊँटों की तरह, जिस तरह तुमने कुछ को बैठाने का प्रयास ही नहीं किया, वे अपने आप बैठ गए। कई समस्याएं जीवन में इसी तरह की होती हैं जो स्वतः ही हल हो जाती हैं। कुछ समस्याओं को हमारी अपनी बुद्धि, अपने चातुर्य, अपने संयम, अपने धीरज, अपने धैर्य से उसका समाधान करना पड़ता है। और कुछ समस्याएं जीवन की ऐसी होती हैं जो हमारे हाथ पे नहीं होती हैं, उसे ईश्वर, उसे कोई एक शक्ति ठीक कर सकती है और वह स्वतः ही ठीक हो जाती है। तो इन समस्याओं के लिए ज़्यादा परेशान होने की भी ज़रूरत नहीं है। तुम जो अभी कर सकते हो बस वह करो, तुम्हारे हाथ में जो है तुम वह करो और तुम्हारे जीवन में शांति, तुम्हारे जीवन में जो खुशी लाए उसका ही प्रयास करो। अब वह युवक पीर बाबा की सिखाई हुई सीख को अपने जीवन सूत्र को बनाकर वहां से निकलता है और अपने जीवन को बिना शिकायत के जीता है। दोस्तों, ठीक यह जो समस्याएं होती हैं यह पानी की बुलबुलों की तरह होती हैं। आज एक बुलबुला है, कल दूसरा बुलबुला होगा। कोई भी बुलबुला बहुत लंबे समय तक नहीं होता है। हो सकता है किसी का समयावधि थोड़ा कम थोड़ा ज़्यादा हो जाए, लेकिन ठीक इसी तरह हमारे जीवन की समस्याएं होती हैं। आपका जीवन वर्ष जितने वर्ष का हो, 15, 20, 25, 30, 35, 50, 60, 70, 80, 90 या 100, आप गौर करिए, पूरे जीवन का एक आकलन करिए कि कौन सी समस्या आपकी जीवन पर्यंत रही। कोई भी समस्या जीवन पर्यंत नहीं होती। और ठीक इस कहानी में सिखाई गई सीख के अनुसार कोई समस्याएं स्वतः हल हो जाती हैं, उसके लिए कोई प्रयास ही नहीं करना पड़ता है। कुछ समस्याएं को हमको अपने बुद्धि से, अपने धीरज से, धैर्य से, संयम से, अपने प्रयासों से ठीक करना पड़ता है। और कुछ समस्याएं ऐसी होती हैं जिसका निराकरण हमारे हाथ में नहीं होता है। तो ऐसी समस्याओं को अपने ईश्वर, अपने गुरु पर छोड़ना होता है, उनके चरणों पर समर्पित करना होता है कि आप जानो कैसे ठीक होगा, और अपने जीवन को खुशनुमा बनाए रखने के लिए जो प्रयास हम कर सकें।
और उसे खुशनुमा बनाए रखने के लिए आपका उस काम के प्रति, उस साधना के प्रति समर्पण होना बहुत ज़रूरी है। जब यह समर्पण नहीं होगा तब जीवन की समस्याएं समस्याएं ही लगेंगी। तो जो भी आपका जीवन है, जो भी आपने लक्ष्य को चुना है, जो भी आपकी साधना है, जो भी आपके जीवन का उद्देश्य है, उसके प्रति आपको समर्पित होना होगा। और जब आप समर्पित हो जाते हैं तब समस्याएं समस्याएं भी नहीं लगती हैं। तो इस कहानी से यही सीखते हुए कि कुछ समस्याएं तो हमें हल करनी पड़ती है, हमारा प्रयास करना पड़ता है, लेकिन लाख प्रयास के बाद भी वह समस्या हल नहीं होती है तो उसे ईश्वर के हाथ पर छोड़ देना चाहिए। वह समय पर अपने आप ठीक हो जाएगा। और कुछ समस्याएं जीवन में आती हैं जो स्वतः ही हल हो जाती हैं, जिसके लिए कोई प्रयास नहीं करना पड़ता है। लेकिन जरूरी है आपका समर्पण उस कार्य के प्रति, उस उद्देश्य के प्रति, उस लक्ष्य के प्रति। जब आप समर्पित होते हैं तब आप अपने आप को एक ऐसे जोन में उठाकर रख देते हैं जहां जीवन की समस्याएं समस्याएं ही नहीं लगती हैं। आएंगी समस्याएं, वे आपको तड़पाएंगी, रुलाएंगी भी, लेकिन उसका समाधान भी आपसे निकलेगा। और कई समस्याएं तो ऐसी लगेंगी जैसे वह समस्याएं ही नहीं हैं। तो यही उचित तरीका है अपने जीवन की समस्याओं को ठीक करने का, उसके निराकरण का।